Hi everyone, welcome to Current Crunch. Start करते हैं आज का वीडियो। आज हम डिस्कस करने वाले हैं हमारी MARATHON SERIES का यूनिट 2, MARATHON cum revision series। ठीक है, तो यूनिट 1 हमारा कवर हो गया है। जिसने अभी तक नहीं देखा, मेरी चैनल पे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से आप यूनिट 1 देख सकते हैं। दो पार्ट्स में हमने यूनिट 2 एंटायरली जो है वो रिवाइज कर लिया है। अब यूनिट 2 का रिविजन स्टार्ट करेंगे, ये भी अगेन हम दो पार्ट्स में कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, तो जो आज मेरे इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं, पहले मैं उनके लिए बता दूँ, मैं इसमें कोर्सेज लेके आती हूँ आपके jkssb के एंड आपके स्टेट एंड यूपीएससी के सोशियोलॉजी ऑप्शनल के। ठीक है, स्टेट पीएससी एंड यूपीएससी सोशियोलॉजी ऑप्शनल। तो jkssb में हमारा Specialization वाला जो पोर्शन है वो कंप्लीट हो गया है कवर। आपको उसका सारे जो वीडियोस हैं वो मेरे चैनल पे उसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, वो मिल जाएगा। ठीक है, एंड, uh, करंटली हम जो हमारा जीके वाला पोर्शन है, GK with special reference to J and K, वो कवर कर रहे हैं, जिसमें हमारा कॉन्स्टिट्यूशन वाला पार्ट हो गया है। अगेन उसकी सेपरेट प्लेलिस्ट आप मेरी चैनल पे देख सकते हैं। एंड करंटली हम उसका हिस्ट्री वाला पोर्शन पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो आने वाले टाइम में आपको और भी कुछ देखने को मिलेगा। टेस्ट सीरीज मैंने अपने TELEGRAM GROUP पे अपलोड कर दी है यूनिट 1 की Specialization पार्ट की। तो कई लोग मुझे उसके आंसर की मांग रहे हैं, मैंने आपको पहले भी कहा आंसर की मैं आपको नहीं दूँगी, उसका मैं एक वीडियो सोल्यूशन लेके आऊँगी। वीडियो सोल्यूशन आप वो सॉल्व करके रखें, हम वीडियो सोल्यूशन में डिस्कस करेंगे, ताकि सिर्फ उन स्टूडेंट्स के लिए बेनिफिशियल नहीं हो जो रेगुलरली देखते हैं, पर उनके लिए भी बेनिफिशियल हो जिन्होंने वो टेस्ट सीरीज पहली बार अटेम्प्ट, पहली बार अटेम्प्ट की है एंड मेरे सारे वीडियोस नहीं देखे हैं। तो वीडियो सोल्यूशन से उनका भी फायदा होगा, क्योंकि हम इन डिटेल जो है उन क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और साथ में कुछ नए कॉन्सेप्ट्स भी आपको सीखने को मिलेंगे। फाइन। एंड अगर आप यूपीएससी या स्टेट पीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं एंड सोशियोलॉजी आपका ऑप्शनल है, तो भी चैनल आपके लिए बेनिफिशियल रहेगी। इस पे मैं करंटली नितिन सांगवान सर जो है उनकी बुक कवर करवा रही हूँ। पेपर ए हमारा ऑप्शनल का कवर हो गया है एंड पेपर बी के हमारे टोटल 5 चैप्टर्स जो हैं वो रहते हैं। ठीक है, जो भी जल्दी कवर हो जाएँगे। तो अगर आप इन सब चीज़ों को मिस नहीं करना चाहते, do like share and subscribe to this channel. मुझे कमेंट्स में बताएँ आपको वीडियोस कैसे लगते हैं। ठीक है, एंड अगर आप मुझे सुपर थैंक्स भेजना चाहते हैं तो हार्ट के अंदर वो जो डॉलर साइन है वहाँ से आप मुझे सुपर थैंक्स भेज सकते हैं। या अगर आप वॉलंटरीली भी कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो आपको मेरी चैनल का यूपीआई आईडी, मेरे, अ, चैनल पे पिन किया हुआ यूपीआई आईडी कमेंट सेक्शन में और मेरी चैनल के डिस्क्रिप्शन में मेरा यूपीआई आईडी मिल जाएगा। ठीक है, आप वहाँ से मुझे वॉलंटरीली पे कर सकते हैं इफ़ यू वांट। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखो, मैंने डिसाइड किया है कि मैं व्हाइट बोर्ड भी अब यूज़ नहीं करूँगी। मैं क्या करूँगी आपके इस रिवीजन सीरीज़ के लिए, पीडीएफ जो है मेरे खुद हैंड रिटन जो मैंने शॉर्ट रिवीजन नोट्स आप लोगों के लिए बनाए, वो हैंड रिटन नोट्स से मैं डायरेक्टली आपको पढ़ाऊँगी। उससे क्या होगा, उसका पीडीएफ आपको TELEGRAM GROUP पे मेरे मिल जाएगा।
ठीक है, तो वो आप वहाँ से फिर डाउनलोड प्रिंट भी कर सकते हैं। अगर आप खुद हैंड रिटन रिविजन नोट्स नहीं बनाना चाहते तो they come in handy before your exam, आप आराम से वहाँ से रिवाइज कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं डायरेक्टली, हम इस पीडीएफ से स्टार्ट करेंगे। ये पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगी, ये शॉर्ट रिवीजन फॉर्मेट में है तो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आपके एग्जाम से पहले, आप क्विकली यहाँ से रिवाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपके रेफरेंस के लिए मैंने लेक्चर नंबर भी लिखा हुआ है, कौन सा लेक्चर का रिविजन जो है चल रहा है। ये लेक्चर नंबर थर्टीन है, जेंडर इनइक्वालिटीज एंड इश्यूज। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। तो मैंने आपको पहले भी कहा हमारे पास मेल फीमेल के बीच में डिफरेंसेस आती हैं, तो वो बायोलॉजिकल डिफरेंस हो सकती है जो बाय नेचर है, या तो आप लड़के हो मेल हो, या तो आप लड़की हो फीमेल हो, फाइन। लेकिन जब ये बायोलॉजिकल डिफरेंस को हम एक सोसाइटी का रूप दे देते हैं, हम उसको एक सोशल एंगल से देखना शुरू करते हैं कि लड़कियां ये काम नहीं कर सकती, सोसाइटी अप्रूव नहीं करेगी, लड़के ये काम कर सकते हैं या ये काम नहीं कर सकते, सोसाइटी अप्रूव नहीं करेगी। That means हम एक बायोलॉजिकल डिफरेंस जो गॉड ने नेचुरल क्रिएट की थी उसको एक सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं। तो वहां पे आपका कौन सा टर्म आ जाता है, जेंडर। ठीक है, तो जेंडर आपको बायोलॉजिकल डिफरेंस नहीं बताती, ये आपको सोशल डिफरेंस बताती है मेल एंड फीमेल के बीच में। इसीलिए बोला जाता है कि ये एक सोशल कंस्ट्रक्ट है। एंड हमारे पास एक फेमिनिस्ट थे एन ओकली, उन्होंने कहा था कि जेंडर एक सोशल कंस्ट्रक्ट है। नाम आप याद रख सकते हो, अगर आपको थोड़ा कुछ वो डीपली पूछना चाहें तो हो सकता है एन ओकली के बारे में पूछ लें। It is also a part of social stratification. Stratification हमें पता है, हमने पढ़ा सोसाइटी को डिवाइड किया जाता है किसमें, डिफरेंट स्ट्राटा में, जिसका क्या मतलब होता है लेयर्स में आप डिवाइड करते हो। वो डिवीजन कास्ट के बेसिस पे भी हो सकता है, क्लास के बेसिस पे भी हो सकता है, या किसी और बेसिस पे, ठीक है, आपके अचीवमेंट के बेसिस पे। सिमिलरली वो डिफरेंस सोसाइटी का जेंडर के बेसिस पे भी हो सकता है। तो gender can also be a part of your social stratification. उस टाइप की स्ट्रेटिफिकेशन हमको हम बोलेंगे जेंडर स्ट्रेटिफिकेशन। और जेंडर स्ट्रेटिफिकेशन में क्या होगा, मेन जो होते हैं they are more, ये साइन मोर की है, ठीक है, they are more privileged and power, they have got more power over women, fine. Usually gender stratification में ऐसा ही होता है, अनलेस कि आप किसी ऐसी सोसाइटी की बात कर रहे हो जहां पे मैट्रिलिनियल या मैट्रियार्कल सोसाइटी हो, फाइन। अगर हम जनरल अब टर्म्स में देखें तो एक यूनिवर्सल स्ट्रेटिफिकेशन अगर हम जेंडर के बेसिस पे देखें तो मेन जो है वो ज़्यादा प्रिविलेज और पावरफुल पोजीशन पे होते हैं over women, that is a gender stratification. अब हम थोड़ा डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स मैंने आपको पढ़ा है इसके जेंडर इनइक्वालिटी के क्या अलग अलग पर्सपेक्टिव्स में क्या बोला गया है, तो क्विकली हम ये रिवाइज करेंगे। अंडरस्टैंड ये कंप्लीट अगर आपको लेक्चर देखना है ये उसकी रिप्लेसमेंट आपके लिए नहीं है, आपको कंप्लीट लेक्चर्स देखने पड़ेंगे। पर अगर आपके पास टाइम नहीं है एंड अब एग्जाम की डेट आ गई है तब आप ये वीडियो देख रहे हो तो ये ज़रूर आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। इतना भी करके जाओगे तो at least will be able to attempt questions, ठीक है, समझ पाओगे चीज़ें। पर ये मेरे मेन लेक्चर्स की रिप्लेसमेंट नहीं है, डिटेल के लिए आपको वो लेक्चर्स देखने पड़ेंगे, ठीक है।
फंक्शनलिस्ट पर्सपेक्टिव ने क्या बोला, मैंने आपको पहले भी बोला है, जहाँ पे भी आप फंक्शनलिस्ट देखो ना, इन्होंने हर चीज़ को एक फंक्शनल व्यू में देखा है। ये वो स्कूल ऑफ थॉट है जो आपको कहता है कि सर्टन अमाउंट ऑफ क्राइम वो भी फंक्शनल है सोसाइटी के लिए। तो इन्हें जेंडर जो स्ट्रेटिफिकेशन है उसके बारे में भी जेंडर इनइक्वालिटी के बेसिस पे कहा कि एफिशिएंट वे है क्रिएट करने के लिए डिवीजन ऑफ लेबर, क्योंकि मेन है वो क्या करते हैं, वो जाके काम करते हैं, दे अर्न, तो पीछे से घर भी उनका देखना होता है, हाउस होम जो उनका है वो कौन संभालेगा। अगर कोई घर संभालने के लिए होगी तो ही वो टेंशन फ्री होके जाके जाएँगे, बाहर कमाएँगे, घर में आके स्पेंड करेंगे। तो ये एक डिवीजन ऑफ लेबर जिसमें हम टास्क को डिवाइड करते हैं, ये एक एफिशिएंट क्रिए-, एफिशिएंटली क्रिएट होता है आपका, अगर हम जेंडर डिफरेंसेस को कंसिडर करेंगे एक फंक्शनलिस्ट व्यू में, ठीक है। टेलकॉट पार्सन ने कहा था जो आपका ये जेंडर बेस्ड स्ट्रेटिफिकेशन है सोसाइटी की, ये, ये जेंडर इनइक्वालिटी है, ये बेस्ट डिस्क्राइब करता है एक मॉडल ऑफ न्यूक्लियर फैमिली, ठीक है। तो बायोलॉजिकल बेसिस जो है ये भी एक टाइप ऑफ फंक्शनल पर्सपेक्टिव का ही आप सब टाइप समझ लो। ये किसने दिया था, इसमें बायोलॉजिकल बेसिस में इंपॉर्टेंट चीज़ आपको याद रखनी है, टाइगर एंड फॉक्स नाम आपको याद रखना है, जो किसने दिया था, जिन्होंने क्या दिया था, ह्यूमन बायोग्रामर। तो इन्होंने क्या कहा था, जेनेटिक प्रोग्राम, ह्यूमन बायोग्रामर होता क्या है, जेनेटिक प्रोग्रामिंग है। जैसे हमने ऐसी बातें सुनी होंगी ना कि ये तो ये मेल है, ये, ये चीखेगा ही, ये चिल्लाएगा ही, इनके नेचर में है ये, वो जो थॉट है बेसिकली वही ये टर्मिनोलॉजी है ह्यूमन बायोग्रामर, कि उनकी जेनेटिक प्रोग्रामिंग ही ऐसी हुई है कि मेल का एक कैरेक्टर, एक नेचर ही ऐसा है कि ही विल शाउट, वो एंग्री होगा, वो अप्रूव करती है सोसाइटी मेल का डोमिनेंट होना। फीमेल का क्या, अ, होना अप्रूव करती है, सबमिसिव होना। अगर आप किसी फैमिली में देखो जहाँ पे फीमेल डोमिनेशन में हो तो थोड़ा सा ऑकवर्ड लगता है कि फीमेल डोमिनेंट फैमिली, चाहे इंसान कितना भी मॉडर्न हो जाए लेकिन कहीं ना कहीं अगर वो कोई एक फीमेल डोमिनेंट फैमिली देखेगा उसको थोड़ा ऑकवर्ड फील होगा। वो कॉन्सेप्ट बेसिकली क्या है, वो ह्यूमन बायोग्रामर है, क्योंकि हमारे दिमागों में ये चीज़ डाली गई है काफ़ी पहले से कि तो जेनेटिक, जेनेटिकली ही आप कंसिडर कर लो कि जो विमेन है वो ऐसी है, वो सबमिसिव है, एंड ये जेनेटिकली ही है आपका कि जो मेल मेंबर होगा सोसाइटी का वो थोड़ा बहुत क्या होगा, उसका जो जेनेटिक प्रोग्रामिंग है वैसी हुई होगी कि वो डोमिनेंट, एग्रेसिव नेचर वगैरह वो सारी चीज़ें उसमें होंगी और सोसाइटी इनको अप्रूव करती है। तो ये आपको दिया था biological basis tiger and fox ने, एंड इसको अप्रूव भी किया है किसने, जीपी मर्डॉक ने। फाइन, तो हो सकता है आपको पूछ ले, ये दो नाम आप इससे रिलेटेड याद रखोगे, लेकिन बेसिक कॉन्सेप्ट किसने दिया था, टाइगर एंड फॉक्स ने, ठीक है। तो आगे चलते हैं। कॉन्फ्लिक्ट पर्सपेक्टिव, कॉन्फ्लिक्ट पर्सपेक्टिव हमने देखा इन्होंने हर चीज को एक कॉन्फ्लिक्ट एंगल से क्या किया है, एनालाइज करा है। इन्होंने आपको इकोनॉमिक डिटर्मिनिज्म भी इसको बोलते हैं, मेन नाम इसमें कौन है आपका, कार्ल मार्क्स वाला, ठीक है। कॉन्फ्लिक्ट पर्सपेक्टिव क्या होता है, इन्होंने कहा सोसाइटी जो है दो क्लासेस में डिवाइडेड है, हैव्स एंड हैव नॉट्स, ठीक है, आपके अमीर गरीब इन शॉर्ट।
तो इन्होंने हर सोसाइटी के इंस्टीट्यूशन को एक इकोनॉमिकल एंगल से देखा। इन्होंने कहा जो भी सोसाइटी में चल रहा है वो या तो उस इकोनॉमी का जो डिवीजन बना हुआ है उसको प्रमोट करने के लिए चल रहा है। अगर हम जेंडर डिफरेंसेस की बात करेंगे या जो मेल है उनको डोमिनेंस है फीमेल से एंड फीमेल सबमिसिव है, ये इसीलिए है ताकि जो इनइक्वालिटी बनी हुई है उसको प्रमोट कर सके एंड जो हैव नॉट्स हैं, जो आपके लेबर्स हैं, जो काम करते हैं, वो आराम से काम कर पाए। वो आराम से तभी काम कर पाएंगे अगर उनकी जो वाइफ्स हैं वो घर में पीछे बैठ के घर संभालेंगी। तो बेसिकली उनका आराम से काम करना किनको फायदा देगा? आपके हैव्स को, कैपिटलिस्ट्स को, ठीक है ना। अगर वो एट ईज आपका वर्कर काम कर रहा है, काम ज़्यादा करेगा, ज़्यादा काम का मतलब ज़्यादा प्रॉफिट, एंड प्रॉफिट अल्टीमेटली कौन ले जाते हैं? आपके कैपिटलिस्ट। तो सारी चीज़ें किसको फ़ायदा दे रही हैं? आपकी जो हैव्स हैं, आपके ओनर्स हैं। तो ये सारा जो बना हुआ है सोसाइटी में, जो ये डिफरेंस बनी हुई है, ये इसीलिए बनी है ताकि जो इकोनॉमिक डिवीजन ऑलरेडी क्रिएट हुआ है फैमिली सोसाइटी में, वो इकोनॉमिक डिवीजन जो है वो अच्छे से चल सके और सारा फ़ायदा इसका जो है वो हैव्स ले सके, ठीक है। तो कॉन्फ्लिक्ट पर्सपेक्टिव का भी क्या कहना था, ये जो जेंडर इनइक्वालिटी है ये बेसिकली क्या है, जो इकोनॉमिक डिवीजन है सोसाइटी में उसका इम्पैक्ट आपकी फैमिली पे, ठीक है। फिर इंटरैक्शनिस्ट पर्सपेक्टिव, इसमें मैंने आपको हैंड रेज वाली एग्जांपल लेक्चर में बताई है, ठीक है। अगर आपने वो लेक्चर इन डिटेल नहीं देखा तो लेक्चर नंबर थर्टीन आप देख लो, अभी टाइम है तो ये रिवीजन सीरीज आपके लिए हेल्पफुल नो डाउट रहेगी, पर अगर आपने अभी तक वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो पहले आप वो वीडियोस भी देखो, ठीक है। उसके बाद आप रिवीजन सीरीज साथ साथ देखते रहो एंड जो टेस्ट सीरीज है वो अटेम्प्ट करते रहो। अब इंटरैक्शनिस्ट पर्सपेक्टिव क्या होता है, वो बेसिकली बोलते हैं हमें हर बात को समझना चाहिए उसके मीनिंग पे। फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको कहा था क्लास में टीचर ने कोई क्वेश्चन पूछा, ठीक है, क्वेश्चन पूछा एंड एक स्टूडेंट ने हैंड रेज किया, अपना हाथ खड़ा किया, तो इस मीनिंग को क्या कोई उसके हाथ खड़ा करने को अलग लोग अलग चीज समझेंगे। हो सकता है उसको टॉयलेट ब्रेक चाहिए हो, उसने इसलिए हाथ खड़ा किया हो, लेकिन कोई स्टूडेंट सोचेगा कि इसको शायद आंसर देना है इसलिए इसने हाथ खड़ा किया। कोई स्टूडेंट सोचेगा कि इसको टीचर पे इंप्रेशन जमाना है, इसने इसलिए हाथ खड़ा किया। टीचर हो सकता है उसके हाथ खड़ा करने को कोई मीनिंग ही ना दे, वो निग्लेक्ट कर ले उसको। तो डिफरेंट लोग अपने अपने पर्सपेक्टिव से देखेंगे। तो यहाँ पे इंटरैक्शनिस्ट क्या कहता है, जिस इंसान ने वो एक्शन किया है आपको उसके मीनिंग को समझना है, उसको क्या करना था, उसको टॉयलेट ब्रेक चाहिए थी, तो आपको समझना है उसने हाथ खड़ा क्यों किया, उसने क्या मीनिंग दिया है, ठीक है। तो ये था थोड़ा थोड़ा बहुत इंटरैक्शन पर्सपेक्टिव का। अब इससे क्या हो जाएगा, अगर हो सकता है जेंडर इनइक्वालिटी में आपको इंटरैक्शन पर्सपेक्टिव नहीं आ जाए, उनको कोई और टॉपिक आपको इन डिटेल में पूछना हो एंड वो आपको कोई क्वेश्चन में ऐसा नाम दे दे इंटरैक्शन पर्सपेक्टिव, एटलीस्ट आप सोच पाओगे उस क्वेश्चन के बारे में अगर आपको पता होगा कि ये क्या होता है। अब जेंडर स्ट्रेटिफिकेशन में हमें क्या देखना है, ये स्कूल ऑफ थॉट जो है इंटरैक्शन पर्सपेक्टिव, ये क्या कहते थे कि जेंडर स्ट्रेटिफिकेशन क्यों एग्जिस्ट करती है, because people act towards each other on the base of the meaning they have for each other, ठीक है।
पिंक ब्लू कलर एग्जाम्पल, हम क्या बोलते हैं, पिंक कलर किसका है, गर्ल का, एंड ब्लू कलर किसका है, बॉय का। ये कोई साइंटिफिक तो नहीं है ना, साइंटिफिक डिस्कवरी, साइंटिफिक इन्वेंशन कोई नहीं है ना। ये क्या है बेसिकली, ये एक मीनिंग है जो दिया हुआ है लोगों ने कि पिंक कलर एसोसिएट करते हैं गर्ल के साथ एंड ब्लू कलर को एसोसिएट करते हैं बॉय के साथ। अभी इतना ज्यादा इनफैक्ट स्ट्रांग हो गया है ये ओपिनियन कि लड़के अब पिंक कलर के कपड़े बेचारे पहनते ही नहीं है, उनको गर्लिश वाली फीलिंग आती है। लड़कियां ऑल तो ब्लू पसंद है हमें, हम पहनते हैं, हम ब्लू सूट पहनेंगे, लेकिन लड़का पिंक शर्ट पहनने में थोड़ा ऑकवर्डनेस फील करेगा, ठीक है। तो ये इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव का कहने का मतलब था कि लोग बेसिकली एक दूसरे की तरफ एक्ट करते हैं अकॉर्डिंग टू द मीनिंग्स जो वो चीज़ों को देते हैं। एंड वो मीनिंग्स कहाँ से आती हैं? वो मीनिंग्स आती हैं सोशल इंटरेक्शन से। दैट मीन्स आपको सोसाइटी ने जेंडर डिफरेंसेस के कुछ मीनिंग्स दिए हैं कि लड़का जो है वो नहीं रोता है। जैसे लड़के को बोला जाता है क्या लड़कियों की तरह रो रहे हो। आप देखो कंडीशनिंग कैसी हो रही है, सोशलाइजेशन कैसी हो रही है बच्चे की बचपन से। बच्चे को बोला जाता है कि लड़कियों की तरह रो रहे हो, इससे बच्चा क्या करता है, जब वो बड़ा भी हो जाता है वो अपने इमोशंस को अंदर रखता है। लड़के हम यूजुअली इंट्रोवर्ट ज्यादा देखते हैं एज कंपेयर टू गर्ल्स, और हम छोटी-छोटी बात पे लड़कियां रोती हैं क्योंकि सोसाइटी ने इसको ऐसा मीनिंग दिया है थ्रू सोशल इंटरेक्शन, और सोसाइटी ने इस चीज को अप्रूव किया है, लड़की रोएगी, लड़का क्या लड़की की तरह रो रहे हो, लड़का अपने इमोशंस को होल्ड करके रखता है। तो यही इंटरेक्शन पर्सपेक्टिव का कहने का मतलब था। जो जेंडर स्ट्रेटिफिकेशन है ये उस चीज पे बेस्ड है जो लोगों ने मीनिंग दिए हैं एक दूस-, एक दूसरे की चीजों को through the process of social interaction. That means लोगों ने मीनिंग दिया कि जो पिंक डॉल है या जो डॉल है वो गर्ल ही खेलेगी उसके साथ, एंड जो कार है वो बॉय ही खेलेगा उसके साथ। इस वजह से ये डिफरेंस जो है सोसाइटी में एग्जिस्ट करती है, ठीक है। ये था आपका इंटरेक्शन पर्सपेक्टिव। हमने फंक्शनलिस्ट देखा, कॉन्फ्लिक्ट देखा, इंटरेक्शंस देखा। सी एच कूले ने एक हमें थियरी दी थी लुकिंग ग्लास सेल्फ की। उन्होंने क्या कहा था, लुकिंग ग्लास सेल्फ क्या होता है, जैसे एज अ टीचर अगर मैंने भी चीज़ ऑब्जर्व की है कि अगर मैं किसी स्टूडेंट को बोलूं कि ये अच्छा है, काफ़ी अच्छा है, वो चाहे पढ़ाई में उतना अच्छा ना हो, मैं बोलूँ वो अच्छा है, वो अच्छा है, उसको पता है कि टीचर मुझे अच्छा समझती है, तो वो खुद को अच्छा वैसा ही हमेशा रखने की कोशिश करेगा मेरे सामने। अगर मैं बोलूँ कि ये बड़ा इंटेलिजेंट है, तो वो मेरी क्लास में हमेशा आके पहले से प्रिपेयर्ड रहेगा कि मैम मुझे इंटेलिजेंट समझती है, मैं हमेशा मैम के सामने इंटेलिजेंट रहना चाहूँगा। तो उस थ्योरी को हम बोलते हैं लुकिंग ग्लास सेल्फ। देखो सोशियोलॉजी इतनी डिफिकल्ट नहीं है, इसमें बात क्या है, बातें वही हैं जो हमें पता है। आपको बस एक सही से उस चीज़ को प्रैक्टिकली समझाने वाला इंसान चाहिए, क्योंकि आपके पास अब एक टर्मिनोलॉजी है। हमने अभी तक सोशियोलॉजी में ऐसी कोई बात नहीं पढ़ी होगी जो आपको नहीं पता है। आपको सोशलाइजेशन भी पता है, घरों में होती है, ये जो मैंने आपको जेंडर स्ट्रेटिफिकेशन बताई ये भी आपको सारी चीजें पता है। बस आप सोशियोलॉजी में आप क्या सीख रहे हो, आप टर्म सीख रहे हो, इसके लिए क्या टर्म है और वो किसने दिया था। तो सोशियोलॉजी को आप इस तरीके से लो, ये आपके लाइफ में भी काम आएगी ये चीजें सीखना, ठीक है।
If society perceives man as masculine he also wants to be masculine. जैसे अगेन वही चीज, लड़का नहीं रोता है, सोसाइटी उसको वैसा समझती है। लड़के भी एप्रीहेंसिव होते हैं, वो डरते हैं, थोड़ा ऑकवर्ड फील करेंगे ऐसे रोने में कि क्या लड़कियों की तरह रो रहा हूं मैं, ठीक है। तो लड़के बेसिकली उनको मैं सोसाइटी एक उसमें रखती है, एक फ्रेम में रखती है, मैस्कुलिनिटी वाले फ्रेम में, जिसमें ये छोटी छोटी चीजें रूठना, ये रोना एंड ऑल that suit नहीं करता। तो लड़का भी बेचारा मरते दम तक उसी इमेज में ही रहना चाहता है, मतलब रहने की कोशिश करता है। तो उस थियरी को हम बोलते हैं लुकिंग ग्लास सेल्फ, कि जैसे आपको सोसाइटी देखती है आप वैसे ही खुद को हमेशा प्रेजेंट करना जो है चाहते हो ना, वैसे ही बन जाते हो, मिरर इमेज बन जाते हो, जो सोसाइटी आपको देख रही होती है आप वैसे इंसान बन जाते हो। और एक इसमें कॉन्सेप्ट याद रखना, डूइंग जेंडर, ये किसने दिया था? वेस्ट एंड जिमरमैन ने। इन्होंने क्या कहा था, gender is not something that, मतलब कोई नाउन नहीं है ये, it is not a name, it is something we perform. That means ये कहाँ से अराइव हुआ है ये कॉन्सेप्ट, ये अराइव हुआ है आपकी सोसाइटी की इंटरेक्शन से, सोसाइटी की हैपनिंग्स से, ठीक है। तो डूइंग जेंडर याद रख लेना किसने दिया था। फिर फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव है, उन्होंने कहा था जेंडर जो है, जेंडर स्ट्रेटिफिकेशन, ये बेसिकली इंटरेक्शन है, इंटरसेक्शन है जेंडर, रेस एंड क्लास का। तो तीनों चीजों चीजें जो है वो मिला के आपकी जेंडर इनइक्वालिटी बनाती हैं। ये यूज करते हैं कॉन्फ्लिक्ट अप्रोच, ये बोलते हैं जो फीमेल्स हैं वो घर में काम वगैरह करती हैं तो वो अनपेड लेबर की तरह काम करती हैं, without any salary, without any leave, उनके लिए कोई संडे नहीं, कोई मंडे नहीं, सारा पूरी जिंदगी हर दिन एक जैसा। एंड हाईलाइट करते हैं ये पेट्रियार्की को। तो फेमिनिस्ट, हमें पता है फेमिनिस्ट का पर्सपेक्टिव जो है वो कहाँ जा रहा होगा, डिफिकल्ट नहीं है समझना। अभी हमने क्या पढ़ा, फंक्शनलिस्ट पर्सपेक्टिव आपका, इन्होंने कहा एफिशिएंट है to create division of labour, gender inequality. Conflict perspective ने कहा जेंडर इनइक्वालिटी इसीलिए है क्योंकि जो इकोनॉमिक डिवीजन बना हुआ है सोसाइटी का उसको प्रमोट करती है, ठीक है। प्रॉफिट जो है कैपिटलिस्ट को ज्यादा ला के देगी अगर सोसाइटी में जेंडर इनइक्वालिटी बनी रहेगी। इंटरैक्शन पर्सपेक्टिव को उन्होंने कहा कि लोग जो है एक दूसरे की तरफ एक्ट करते हैं मीनिंग्स, जो उन्होंने चीज़ों को मीनिंग्स दिए होते हैं उस हिसाब से। एंड लोगों ने ऐसे मीनिंग्स दिए हुए हैं कि कुछ चीज़ें गर्ल्स नहीं कर सकती, कुछ चीज़ें बॉयज़ नहीं कर सकते, इस चीज़ की वजह से जेंडर इनइक्वालिटी सोसाइटी में रहती है। फिर आ, हमने सी एच कूली का लुकिंग ग्लास सेल्फ देखा कि आपको सोसाइटी जैसा देखना चाहती है आप वैसे ही बन जाते हो, एंड सोसाइटी लड़के को हमेशा एक मैस्कुलिन नेचर में देखना चाहती है, इस वजह से जेंडर इनइक्वालिटी सोसाइटी में होती है। Doing gender West and Zimmerman, feminist, उन्होंने कॉन्फ्लिक्ट अप्रोच यूज किया, कहा अनपेड लेबर की तरह काम करती हैं, एंड हाईलाइट किया पेट्रियार्की को, ठीक है। इसमें देखते हैं ग्लोबल जेंडर रिपोर्ट 2023, इंडिया का कहाँ पे इसमें आता है 127 आउट ऑफ 146 कंट्रीज, ये रैंक याद रख लेना। एंड ये रिलीज किया था बाय वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने, ये रिलीज करती है ये जेंडर गैप रिपोर्ट, ठीक है, कितना गैप है आपके जेंडर्स के बीच में। और ये चार डायमेंशन पे इवेलुएट करती है कि इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन फीमेल्स की कितनी है, मेल्स की कितनी है, इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन एंड अपॉर्चुनिटी दोनों को कितनी मिलती है, एजुकेशनल अटेन अटेनमेंट कितनी लिटरेसी रेट है आपकी मेल्स की एंड फीमेल्स की, health and survival according males and females में कितना डिफरेंस है, एंड पॉलिटिकल एम्पावरमेंट कितनी है। दैट मीन्स आपके जैसे इंडिया के एग्जाम्पल ले लो तो पार्लियामेंट में कितने एमपीज आपके मेल होंगे एंड कितने एमपीज फीमेल होंगी। तो ये सारी पार्टिसिपेशन, ये सारी चीज़ें जो हैं इन डायमेंशंस पे इसको मेजर किया जाता है ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट को। ठीक है, फिर हमारा lecture number 14 types of gender inequality पहले देखते हैं। इनइक्वालिटी इन फैमिली, फैमिली से ही एग्जिस्ट करती है, भाई बहन के बीच का डिफरेंस, मदर फादर के बीच का difference. Natal natality inequality, natality inequality होता है जो नियोनेट से ही होती है, नियोनेट होते हैं zero to twenty eight days वाले, या अगर वीक्स में देखो तो four weeks to forty eight, four weeks to sorry eight weeks भी कहीं कहीं लिखा होगा। ठीक है, तो दोनों ऑप्शंस जो हैं अलग अलग लिखे होते हैं। तो नियोनेट्स में भी अगर आप देखो कैसे जेंडर इनइक्वालिटी होगी, जैसे अगर लड़का बीमार हो जाए, बिल्कुल छोटा बच्चा कुछ हफ्तों का, तो कई फैमिलीज ऐसी होंगी जो बॉय पे एक्सपेंसेस जो है लगाएँगी, लेकिन कुछ फैमिलीज हों और गर्ल पे जो है अभी भी नहीं लगाना चाहेंगी। अगर इतनी छोटी बच्ची बीमार होगी तो हो सकता है कि बहुत ही मतलब बुरी सिचुएशन है, पर ऐसा होता है फैमिलीज में कि उन पे हो सकता है ध्यान नहीं दे कि हाँ खुद ब खुद ठीक हो जाएगी, ऐसा तो होता रहता है, लेकिन अगर राजा बेटा बीमार हो गया तो उसको जल्दी हॉस्पिटल ले जाना, ऑल that, वो सारी चीज़ें, तो उस लेवल की इनइक्वालिटी। प्रोफेशनल इनइक्वालिटी खुद ही देख लो, टेंथ ट्वेल्थ का आप ये देख लो, ठीक है, जब रिजल्ट आता है तो कितने परसेंटेज बॉयज़ होते हैं, कितने गर्ल्स होते हैं। फिर देखो प्रोफेशनल लेवल पे जब आप जाते हो, इंजीनियरिंग कॉलेज में जाते हो या मेडिकल फील्ड में जाते हो, वहाँ देखो क्लास का कितना रेशियो होगा। ठीक है, ऑलमोस्ट स्कूल्स में जब हम पढ़ते हैं तो हमें इक्वल बॉयज़ गर्ल्स देखने को मिलते हैं क्लासरूम में। फिर देखो जब हम किसी प्रोफेशनल कोर्स में जाते हैं, इंजीनियरिंग कर ली या मेडिकल साइंस में चले गए या कोई और आर्ट्स में चले गए, वहाँ पे देखो लड़के कितने ज़्यादा होते हैं और इक्का दुक्का लड़कियाँ आपको देखने को मिलती हैं क्लास में। तो प्रोफेशनल लेवल पे भी इनइक्वालिटी जो है वो देखने को मिलती है, या जॉब्स वगैरह में, प्रमोशन में। ओनरशिप इनइक्वालिटी, आपकी प्रॉपर्टी फादर के नाम की होती है, ठीक है, बाद में जब भी प्रॉपर्टी आगे शेयर की बात आती है तो फादर से कैसे सन को मिलेगी, यही बातें आती हैं, एंड लड़कियों को वहाँ पे भी निगलेक्ट किया जाता है। Household inequality, this again related to your inequality in family जो हम घरों में देखते हैं। Gender issues, all important aspect जो इफेक्ट करते हैं ह्यूमन लाइफ्स को, including men and women and transgender, वो सारे इश्यूज हम किस में लेते हैं, जेंडर इश्यूज में, कि क्या क्या जेंडर इश्यूज जो हैं वो फेस करते हैं। दैट मीन्स क्या क्या डिफरेंस जो है जेंडर बेस्ड इश्यूज जो फीमेल फीमेल्स फेस करती हैं या मेल्स भी फेस करते हैं और आपके ट्रांसजेंडर्स भी फेस करते हैं, वही सारी चीज़ें हम इसमें देखते हैं। तो चाइल्ड सेक्स रेशियो 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग 909 पर थाउजेंड मेल्स, 909 फीमेल्स पर थाउजेंड मेल्स आपके इंडिया का है, एंड जे एंड के का है 862 पर थाउजेंड मेल्स, 862 फीमेल्स पर थाउजेंड मेल्स। तो ये पीआईबी का डेटा है जहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन आती है गवर्नमेंट वेबसाइट का, तो ये डेटा ऑथेंटिक है, ये आप याद रख लेना। और अनइक्वल एजुकेशन, अभी हम जेंडर इश्यूज देख रहे हैं, ठीक है, क्या क्या है। तो अनइक्वल एजुकेशन, लड़के ज़्यादा लड़कियां कम।
अनइक्वल पे, तो पे गैप जो है, पे पैरिटी आपने सुना होगा बॉलीवुड में भी या बड़ी सारी कंपनीज में, मतलब modern so called modern companies वगैरह, वेस्टर्न कंपनीज, वहाँ पे भी सब देखने को मिलता है। ये पे गैप जो होता है फीमेल्स और मेल में काफ़ी ज़्यादा होता है। इसको एड्रेस किया है आर्टिकल 39 डी ने, जहाँ पे बोला था equal pay for equal work, equal pay for equal work. And article 41 ये बोलता है राइट टू वर्क जो है वो दोनों के लिए बराबर है। तो दो हमारे जो आर्टिकल्स हैं डीपीएसपी हमने कॉन्स्टिट्यूशन में पढ़े हैं, ये डीपीएसपी में आते हैं, ये एड्रेस करते हैं इस चीज़ को, ठीक है। फिर जेंडर्ड रेसिज्म, दैट मीन्स जब आपको जेंडर बेस्ड डिफरेंस भी फेस करनी पड़े एंड रेस बेस्ड डिफरेंस भी, ये कॉइन किया था फिलोमेना एसेड ने, ठीक है, ये नाम भी याद रख लेना। जेंडर से रिलेटेड है, इनइक्वालिटी से, तभी मैंने यहाँ पे इंक्लूड किया है। तो जेंडर रेसिज्म क्या होगा, अगर कोई वाइट फीमेल होगी, ठीक है, अगर फीमेल मेल और वाइट मेल होगा तो उनके बीच में कोई ना कोई इनइक्वालिटी वो फेस करेंगे सोसाइटी में। अब अगर ब्लैक फीमेल होगी, एक तो वो ब्लैक मेल से भी कुछ इनइक्वालिटी फेस करेगी उसके कंपैरिजन में भी, एंड उसको वाइट फीमेल के कंपैरिजन में भी कुछ इनइक्वालिटी फेस करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे रेस का भी आ गया, ब्लैक एंड वाइट का भी है, जेंडर का भी आ गया। अब कौन कौन से आर्टिकल्स हैं ये हम आगे भी देखेंगे जो जेंडर इश्यूज को एड्रेस करते हैं, ये हम नीचे देखेंगे कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजंस में। लेस प्रमोशन जो है फीमेल्स की कम होती है एज कंपेयर टू मेल्स बड़ी सारी कंपनीज में, ठीक है। फीमेल्स की अपॉइंटमेंट कम होती है क्योंकि पता है कल को इनकी शादी होगी, डिलीवरी एंड इनको मेटर्निटी लीव्स देनी पड़ेंगी वगैरह वगैरह काफ़ी चीज़ें, तो उनको हाई पोजीशंस के लिए जो है वो अपॉइंट नहीं किया जाता एंड उनकी लो पोजीशंस के लिए अगर अपॉइंट किया तो उनकी प्रमोशन ज़्यादा कंसिडर नहीं की जाती है। वुमेन की जो मॉर्टेलिटी रेट्स हैं वो भी ज़्यादा है क्योंकि बचपन से ही उनको खाने पीने पे भी ध्यान नहीं दिया हो हुआ होता है उनका लड़कों के कंपैरिजन में, इसीलिए एनीमिया वगैरह जो है फीमेल्स में काफ़ी ज़्यादा होता है। एंड ये प्रॉब्लम जो है मेंस्ट्रुएशन वगैरह इस वजह से भी ज़्यादा जो है फीमेल के आयरन की कमी रहती है, उनको ध्यान देना पड़ता है अपने आयरन इस पे इनटेक पे पहले से ही, पर ऐसा फैमिलीज में यूजुअली नहीं होता है, तो इसलिए मॉर्टेलिटी रेट्स जो है, डेथ रेट्स हैं फीमेल्स की, वो ज़्यादा होती हैं इन, इन नेग्लिजेंस की वजह से, इन नेग्लिजेंस वाली डेथ रेट से, ठीक है। Violence 35% ऑफ वुमेन जो है ग्लोबली अभी भी फेस कर रही हैं। अब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में क्या क्या एड्रेस किया है, आर्टिकल 14 कहता है इक्वालिटी, तो इसमें दोनों जेंडर्स आएंगे। आर्टिकल 15 प्रोहिबिट करता है discrimination on the base of gender, हमने डिटेल में पढ़े हैं। Article 16 talks about employment opportunities, तो इसमें भी कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगी on the base of gender. Article 39 equal rights to adequate livelihood, ये दोनों को है इक्वल राइट एडिक्वेट लाइवलीहुड का। एंड इसका जो डी वाला सब क्लॉज है वो किसके रिगार्डिंग है, आपके पे के रिगार्डिंग। आर्टिकल 42 कहता है just and human condition for work, ठीक है, for both male and female plus maternity relief जो है उसकी बात भी आर्टिकल 42 में होती है। तो ये सारे कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजंस जो हैं वो थोड़े बहुत आपको याद रखने हैं, जेंडर इनइक्वालिटी, जेंडर इश्यूज से रिलेटेड है। एंड मैंने जो आपको पीवाईक्यू करवाया था एक बार, उसमें ऐसे क्वेश्चन जो हैं डायरेक्टली आए हैं, ठीक है, तो इनको आप अवॉइड या निग्लेक्ट नहीं करोगे इन क्वेश्चंस को।
फिर जैन 2008 में ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा था लिव इन रिलेशनशिप को परमिट किया गया था, जिसमें लड़का एंड लड़की साथ रहते हैं विदाउट मैरिज, और कहा था ऐसे में अगर उनका चाइल्ड हो जाता है उसका एक लीगल स्टेटस होगा, दैट मीन्स उस बच्चे को नाजायज़ या इलीगल स्टेटस जो है सोसाइटी में नहीं मिलेगा। फिर कुछ एक्ट्स हैं वुमेन के, मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट, इसको अमेंड किया गया था 2017 में और कहा था पेड मैटरनिटी लीव उस लेडी के लिए जिसके less than two surviving children है उसको 12 से 26 वीक्स तक एक्सटेंड करो। तो इन डिटेल मैंने लेक्चर में कवर किया हुआ, यहाँ पे बस इनका थोड़ा बहुत हल्का हल्का रिविजन देखते हैं। स्पेशल मैरिज एक्ट जिसने परमिट की थी inter religious marriages. Dowry prohibition act जिसने क्या किया था, डाउरी को प्रोहिबिट किया है, सिक्स मंथ और फिफ्टीन थाउजेंड या अमाउंट ऑफ डाउरी इतना उसको फाइन पे करना पड़ेगा या छः महीने से पाँच साल तक की सजा भी उसको हो सकती है। हिंदू सक्सेशन एक्ट आपके प्रॉपर्टी रिलेटेड है, ये हमने वुमेन राइट आगे भी दूसरे लेक्चर में भी एक्सप्लेन किया हुआ है। तो इसको अमेंड किया गया था 2005 में। इसने क्या किया, ये बेसिकली प्रॉपर्टी राइट्स की बात करता है मेल एंड फीमेल की। तो इसको अमेंड करके वुमेन को कॉपर्सनरी राइट्स दिए थे। कॉपर्सनरी राइट होता है right as a matter of birth, right as a matter of birth, जो लड़के को बाय डिफॉल्ट मिलता था पहले कि वो अपनी प्रॉपर्टी से हिस्सा मांग सकता है क्योंकि वो बेटा है, as a matter of birth by default उसको राइट मिलेगा, तो उसको हम कॉपर्सनरी राइट बोलते हैं। ये वुमेन के पास बाय डिफॉल्ट नहीं आता था, तो इस एक्ट को अमेंड किया गया 2005 में एंड uh, जो वुमेन है उसको भी कॉपर्सनरी राइट्स जो है वो दिए गए थे। अब देखते हैं ट्रांसजेंडर के बारे में। अभी तक हमारा वुमेन का हो गया, ठीक है, जेंडर का हो गया। ट्रांसजेंडर का देखेंगे। ट्रांसजेंडर बेसिकली कौन होते हैं, ये अम्ब्रेला टर्म है, इसमें वो सारे इंसान इंक्लूड होते हैं जो बोलते हैं जिनका जो जेंडर होता है does not match with the gender assign to them at birth. For example वो लड़का पैदा हुआ है मेल, लेकिन वो खुद को बड़े होकर आइडेंटिफाई करेगा एज फीमेल, उसको अंदर से फीलिंग आएगी कि मैं लड़का नहीं हूँ, मैं लड़की हूँ, ठीक है, तो उसको हम ट्रांसजेंडर बोलते हैं। इसमें आगे फिर काफ़ी टाइप्स आपको मिलेंगे। तो ट्रांसजेंडर समझ लो एक अम्ब्रेला टर्म है, बड़ा सा टर्म है जिसमें आपको छोटे छोटे टर्म्स बाद में देखने को मिलेंगे जो हम आगे देखेंगे। पहले क्या होता था, मेल एंड फीमेल जब आप टिक बॉक्स करते थे कि आपका सेक्स क्या है, मेल या फीमेल कोई भी फॉर्म भरते टाइम, तो फिर ये बात कही इसमें एक तीसरा बॉक्स भी आना चाहिए जिसमें अदर्स लिखा होगा। तो वो अदर्स क्या है, बेसिकली वो अदर्स इन्हीं चीज़ को ये रिप्रेजेंट करता है, इंडिकेट करता है, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट ने NALSA versus Union of India case में कहा था, अगर ये याद नहीं भी रखो, लेकिन इतना कहा था कि जो अदर्स हैं इनको रिकॉग्नाइज करो एज थर्ड जेंडर, इनको थर्ड जेंडर रिकग्निशन मिला है जो भी उस अदर्स वाली कैटेगरी में आएंगे। That means जो लड़का लड़की नहीं है, बाकी सारे जो खुद को समझते हैं एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा जो हम यहाँ पे टाइप्स देखेंगे। तो के एस राधाकृष्णन जो एक जज है, इन्होंने कहा था जो जेंडर ट्रांसजेंडर के इश्यूज हैं ये बेसिकली ट्रांसजेंडर के इश्यूज नहीं है, ये एक ह्यूमन राइट्स इशू है। तो किस जज ने कहा था ये भी याद रख लेना। और इनको right to self identification of gender दिया गया है, that means ये खुद को, इनको राइट दिया गया है खुद को आइडेंटिफाई करना। ज़रूरी नहीं अगर वो लड़का पैदा हो वो ज़िंदगी भर बोले हाँ मैं लड़का ही हूँ, हो सकता है वो कल को जाके खुद को आइडेंटिफाई करे एज फीमेल, तो उसके पास वो राइट है। और ये राइट आता है अंडर आर्टिकल 21 जो कहता है कि right to life with dignity.
तो डिग्निटी वाली ज़िंदगी जीने के लिए अगर उसको लगेगा वो खुद को आइडेंटिफाई करता है एक ऐसे सेक्स के साथ जो उसको बर्थ पे नहीं मिला था, दैट मीन्स वो लड़का पैदा हुआ था बट लेटर ऑन लाइफ की किसी स्टेज में उसको लगेगा कि वो लड़की है, तो उसके पास वो राइट है खुद को आइडेंटिफाई करने का एज ए गर्ल। और वो राइट किस आर्टिकल में डिस्कस किया हुआ है? आर्टिकल 21 में, जिसमें ये क्लॉज आता है कि ही everyone has got a right to life with dignity. ठीक है, तो वो डिग्निटी वाली लाइफ नहीं जी सकेगा अगर उसको छुप के रहना पड़ेगा, दैट मीन उसको आइडेंटिफाई करने दो ताकि वो एक डिग्निफाइड लाइफ जी सके। तो हमारे पास इसमें एक एक्ट आया था इनको प्रोटेक्शन का, Transgender Persons Protection of Right Act in 2019। इसकी डेफिनेशन क्या कहती है कि अगर वो खुद को असाइन नहीं करता है एज अ मेल, जो उसको बर्थ पे सेक्स मिला है वो खुद को उससे आइडेंटिफाई नहीं करता है, तो इट्स ओके, उसको ज़बरदस्ती आइडेंटिफाई नहीं करवाना है। तो इसमें इसकी डेफिनेशन में वो सारे लोग इंक्लूड होते हैं जो मैंने आपको अभी कहे, जो अपने असाइंड सेक्स जो उनको बर्थ पे मिला है उससे आइडेंटिफाई नहीं होते हैं। तो इसमें कौन कौन से आएंगे? Neither wholly female nor male, combo of male female and neither female nor male. तो ये सारे जो जेंडर्स हैं इसमें इंक्लूड होते हैं। इसमें और क्या कौन से आते हैं? ट्रांसमैन। ट्रांसमैन होते हैं जो पैदा वुमेन हुए होते हैं बट लेटर ऑन खुद को मैन के साथ आइडेंटिफाई करते हैं। एंड इसका उल्टा ट्रांस वुमेन जो पैदा मैन हुई हो, हो, हुए होते हैं लेकिन बाद में वो लड़की बन जाते हैं, trans women. And intersex variations and gender queers. ठीक है, इंटरसेक्स वेरिएशंस होते हैं जिनमें बायोलॉजिकल प्रॉब्लम होती है, हार्मोनल चेंजेस या क्रोमोसोमल क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटीज की वजह से हो सकता है वो दोनों रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के साथ पैदा होते हैं, मेल एंड फीमेल भी। ठीक है, बायोलॉजिकल सेक्स कैरेक्टरिस्टिक्स की वजह से जो वेरिएशंस आती हैं, उनके हार्मोनल चेंजेस और क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटीज होती हैं उनमें, तो वो आपका इंटरसेक्स होता है। जेंडर क्वीर्स होते हैं, इनको हम नॉन बाइनरी बोलते हैं। नॉन बाइनरी, नॉन बाइनरी हमारे पास बाइनरी कौन से हैं? Male and female, binary means two. ठीक है, लेकिन ये वो नहीं मानते, ये यही ये ये नहीं मानते कि हमारे पास सिर्फ दो हैं, हमारे पास ये बाइनरी जो डिफरेंस है ये उसको गलत बोलते हैं। ठीक है, तो इसलिए इनको नॉन बाइनरी बोला जाता है, इनको न्यूट्रल या फ्लूइड भी बोलते हैं। जैसे ये खुद को लड़का लड़की दोनों समझते हैं, आज ये खुद को लड़का, कल ये खुद को लड़की, या हो सकता है मैं ना लड़का हूँ ना लड़की हूँ। ठीक है, तो ये सारे जो क्वालिटी, ये सारे जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं किनमें हम देखते हैं? जेंडर क्वीर्स में। जेंडर क्वीर्स जो यहाँ पे आप देख रहे हो, जैसे कि कोई दाढ़ी भी रखता है, ठीक है, मैं लड़के वाली दाढ़ी रख ली और यहाँ से इयररिंग्स भी पहन रहा है, लिपस्टिक भी लगा रहा है, मेकअप भी कर रहा है, तो ये सारी चीज़ें किसमें पाई जाती हैं? जेंडर क्वीर्स में। हमने देखे होंगे ऐसे काफ़ी इन्फ्लुएंसर्स भी इंस्टाग्राम पे अगर आप देखोगे तो। ये जो मैंने यहाँ पे मोतीचूर का लड्डू बनाया है ये जेंडर क्वीर <laughs> का एक सिंबल है ताकि आपको याद रहे।
I don't mean to offence anyone, ये बस थोड़ा बहुत ह्यूमर बीच में आ जाता है मुझे अपनी डायग्राम्स को देख के। तो अब अगर वो खुद को आइडेंटिफाई करेंगे जिस तरीके से भी करेंगे, उसके लिए उनको सर्टिफिकेट चाहिए होते हैं, जो उनको एक डिस्ट्रिक्ट स्क्रीनिंग कमेटी के पास जाना होता है कि मैं खुद को ऐसे आइडेंटिफाई करता हूँ, फिर आगे थोड़ा कुछ प्रोसेस होगा एंड फाइनली उनको एक सर्टिफिकेट दी जाती है इसमें। और एक टर्म है सिस जेंडर। सिस जेंडर होता है जेंडर आइडेंटिटी, आप फीमेल हो खुद को फीमेल ही समझो, मेल हो खुद को मेल ही समझो, ठीक है। और जो एल जी बी टी क्यू है, L G B T Q plus, ये बेसिकली एक यही अम्ब्रेला टर्म की एक कम्युनिटी है आप बोल सकते हो, जिसमें सारी चीज़ें जो हैं डिफरेंट डिफरेंट सेक्सुअल ओरिएंटेशंस के लोग जिसमें आते हैं। तो उस कम्युनिटी एज अ होल को हम क्या बोलते हैं, एल जी बी टी क्यू। फिर एल जी बी टी क्यू के अंडर आपके ट्रांसजेंडर्स आ गए, ट्रांसजेंडर्स के अंदर आपके trans men, trans women, intersex variations and gender queers आ जाते हैं। फिर LECTURE 15 देखते हैं, ये हमारा ह्यूमन राइट्स से रिलेटेड, बाकी सारे वो जेंडर वाले टॉपिक खत्म हो गए, ठीक है। तो ह्यूमन राइट्स क्या होते हैं? ह्यूमन राइट्स होते हैं जो आपको राइट्स इसलिए मिलते हैं क्योंकि आप कहीं, आप इंसान हो, बिकॉज ऑफ ह्यूमननेस, ठीक है। आपको वो राइट्स इसलिए नहीं मिले हैं क्योंकि आप किसी स्टेट के सिटीजन हो, आपको वो राइट्स इसलिए नहीं मिले हैं क्योंकि आप इंडियन हो या आप यूएस सिटीजन हो, आप फ्रेंच सिटीजन हो। वो राइट्स आपको इसलिए मिले हैं क्योंकि आप इंसान हो, इसीलिए उसको बोला जाता है ये डिराइव होते हैं फ्रॉम नेचुरल राइट्स, ठीक। इनको ऑफिशियली अनाउंस किया गया था universally, universal declaration of human rights में, यूडीएचआर जो हमें आगे पढ़ना है, अडॉप्ट किया था यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने ऑन टेंथ दिसंबर 1948। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट डेट है, ये आप याद रखोगे। तो राइट्स हमारे लीगल भी हो सकते हैं जो हमें लॉ प्रोवाइड करती है, मॉरल भी हो सकते हैं जो आपके बाय कन्वेंशन या फेयरनेस एंड जस्टिस के बेसिस पे होते हैं, ठीक है, कि क्या जायज़ है, क्या नाजायज़ है, क्या गलत सही है, उस बात पे भी जो राइट्स मिलते, उस बात पे जो राइट्स मिलते हैं वो आपके मॉरल राइट्स होते हैं। तो तीन टाइप ऑफ ह्यूमन राइट्स हैं आपके पास। वो कौन-कौन से राइट्स हैं? सिविल एंड पॉलिटिकल राइट, जैसे आपके right to life, liberty, freedom of religion वगैरह, वो आपके सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स में आते हैं। डिटेल, अ, एग्जाम्पल्स के लिए आप मेरे नोट्स देख सकते हो जो मैंने आपको कंपाइल्ड पीडीएफ प्रोवाइड करी है, ठीक है। इनको हम फर्स्ट जनरेशन राइट्स भी बोलते हैं। सेकंड हो गया आपके economic, social and cultural rights, ये भी टाइप ऑफ ह्यूमन राइट्स हैं जो आपको देना काफी जरूरी है, ठीक है। इसमें कौन से आते हैं? Right to work, health care, education, social security etcetera, वो आपके सेकेंड जनरेशन राइट्स होते हैं, ठीक है। फिर आपके थर्ड जनरेशन राइट्स, वो आपके होते हैं ग्रुप और सॉलिडारिटी राइट्स, वो हो गया आपके right to peace, right to environment या राइट टू डेवलपमेंट, ठीक है। ये आपके सॉलिडारिटी एंड ग्रुप राइट्स होते हैं। तो तीन काइंड्स ऑफ ह्यूमन राइट्स है, first generation, second generation, third generation, important है काफी, ये आप याद रखोगे। फिर नेचर ऑफ ह्यूमन राइट्स देख लेते हैं, ये यूनिवर्सल होते हैं, दैट मीन्स ये सबके लिए अप्लाई होंगे, चाहे आप किसी अमीर मुल्क को बिलोंग करते हो, आप कोई थर्ड वर्ल्ड कंट्री के पार्ट हो या आप किसी डेवलप्ड कंट्री के पार्ट हो, डजेंट मैटर, यूनिवर्सल है, सबके लिए है, इसमें कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगी। Transcends, uh, national boundaries, no national boundary, that means India के लिए भी वही राइट्स होंगे, इंडिया के सिटीजन्स के लिए भी, क्योंकि वो भी इंसान है। बांग्लादेश के जो लोग हैं उनके लिए भी वही राइट्स होंगे, यूएस के जो लोग हैं उनके लिए भी वही राइट्स होंगे। दैट मीन्स ये राइट्स आपकी नेशनल बाउंड्रीज को क्रॉस करता है, ऐसा नहीं है कि, अ, इंडिया के लिए अलग रखो, यूएस के लिए अलग रखो, नहीं। तो इसके लिए नेशनल बाउंड्री का कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता है इस पर। नो हायरार्की, ये कोई हायरार्किकल ऑर्डर में नहीं है, चाहे आपने वन आर्टिकल में एक चीज़ लिखी हो, सेकंड में दूसरी लिखी हो, थर्ड में दूसरी लिखी हो, ये कोई प्रायोरिटी के बेसिस पे डिवीजन नहीं है, ये बस डिवीजन है for the ease of understanding, इसमें कोई हायरार्की नहीं है। ये काफ़ी कॉम्प्रहेंसिव है, डिटेल में आपको बताए गए हैं। जैसे यहाँ पे देख लो सिविल पॉलिटिकल भी आ गए, इकोनॉमिक सोशल कल्चरल भी आ गए, ग्रुप सॉलिडारिटी राइट्स भी आ गए, तो इसीलिए इनको बोला जाता है कि कॉम्प्रहेंसिव है, डिटेल्स में डिस्कस हुए हैं। अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, they are not absolute. Absolute जो नहीं होते हैं दैट मीन्स ऐसा नहीं है कि आपको हमेशा के लिए मिलेंगे, इन पे कभी-कभी कुछ रेस्ट्रिक्शंस लगाई जा सकती हैं। फॉर एग्जाम्पल कोई वॉर चल रही है, उस केस में हो सकता है कोई जो राइट्स हैं आपके ह्यूमन राइट के बेसिस पे, उन राइट्स को रिस्ट्रिक्ट किया जाए, प्रोहिबिट किया जाए, ठीक है। तो ये एब्सोल्यूट नहीं होते हैं। ये एब्सोल्यूट होना और नहीं होना क्या होता है ये हमने कॉन्स्टिट्यूशन में डिस्कस किया है। आपके लिए बस इतना याद रखना काफ़ी है कि जबकि जो ह्यूमन राइट्स हैं वो भी एब्सोल्यूट नहीं होते हैं, उनको किन्हीं स्पेशल सर्कमस्टेंसेस में, स्पेशल कंडीशंस में रिस्ट्रिक्ट या प्रोहिबिट किया जा सकता है। फिर एवोल्यूशन देखते हैं इन राइट्स का <clears throat> एट डोमेस्टिक लेवल। अब ये जो ह्यूमन राइट्स आपको मिले हैं, ऐसा तो नहीं है ना कि लोग एक दिन सो गए और अगले दिन नींद से जागे और उनको ख्याल आ गया कि नहीं, मतलब बड़ी जो ऑर्गेनाइजेशंस है उनके जो बड़े चेयरपर्सन वगैरह हैं वो सोए फिर अगले दिन उठे और उन्होंने कहा नहीं हमें ह्यूमन राइट्स देने चाहिए लोगों को, ऐसा नहीं हुआ होगा ना। कोई एक प्रोसेस हुआ होगा, बैकग्राउंड में काफ़ी स्टोरीज चली होंगी जिसकी वजह से एक कंक्रीट फॉर्म में कोई राइट आपके सामने आया होगा। अब वो बैकग्राउंड की क्या स्टोरीज हैं, इंटरनेशनल लेवल पे क्या हो रहा था, डोमेस्टिक लेवल पे क्या हो रहा था, वो सारी चीज़ें हम देखेंगे। एंड फाइनली फिर हम देखेंगे इन सब चीज़ों का असर क्या हुआ आपके सामने कंक्रीट फॉर्म में एक राइट्स जो है आपको दिए गए। डोमेस्टिक लेवल पे देखो, अब जो राइट्स एंड ड्यूटीज हैं they are as hold as old as human species. अब ये बाय नेचर ही आता है। आप अर्ली मैन के टाइम पे देख लो, जब वो लोग रहते होते हैं ना, उनको भी बेसिक ह्यूमन इंस्टिंक्ट होता है कि हाँ मैं कोई चीज़ कर सकता हूँ, कोई चीज़ मुझे जो है एज अ ड्यूटी करनी चाहिए एंड कोई चीज़ हक मुझे मिलना चाहिए। अगर मैंने किसी जानवर को मारा है, मैंने मेहनत की है उस जानवर को मारने के लिए, तो उस जानवर को खाने का राइट मेरे पास है। तो वो एक बेसिक ह्यूमन इंस्टिंक्ट इंसान में काफ़ी पहले से आ जाता है। एंड दूसरे को ये पता चलना चाहिए, बेसिक उसके अंदर भी आएगा कि मैंने इस जानवर को नहीं मारा तो मेरी ड्यूटी है मैं इस इंसान को डिस्टर्ब नहीं करूं, मैं इसको इस जानवर को खाने दूं, ठीक है। तो ये हम बोलते हैं इसीलिए जो राइट्स एंड ड्यूटीज का कॉन्सेप्ट है ये इतना ही पुराना है जितनी ह्यूमन स्पीशीज है। अब मैन जो है वो सेल्फ सफिशिएंट नहीं है, उसको ज़रूरत पड़ती है लोगों की, उसको रहना पड़ता है in relationship with others, other people, in relationship with state, government वगैरह। अब इन सब चीज़ों से क्या होता है, कुछ सर्टन नॉर्म्स आ जाते हैं, क्योंकि अगर एक ही इंसान हो दुनिया में अकेला रह रहा है, ठीक है, तो उसको किसी की ज़रूरत नहीं है, उसके लिए क्या नॉर्म, क्या वैल्यू, क्या रूल, उसको जैसी मर्जी आएगी वो रहेगा। लेकिन जहां सोसाइटियों का कॉन्सेप्ट आ गया, लोग इकट्ठे रहना शुरू हो गए, दैट मीन्स आपका एक रिलेशन बनना शुरू हो जाता है, इंटरेक्शन डेवलप होती है, एक डिपेंडेंसी डेवलप होती है। आप अपने घर में डिपेंडेंट हो, सुबह दूध वाला आएगा तो ही आपके घर में चाय बनेगी, ठीक है, बाद में आप उसको पेमेंट करोगे तो ही उसका घर खर्चा चलेगा। तो ऐसी डिपेंडेंसीज होती हैं सोसाइटी में, तो कुछ नॉर्म्स भी होने चाहिए और इन्हीं थॉट से क्या आ जाता है, नॉर्म्स जो है वो ग्रेजुअली इवैल्यूएट होना शुरू हो जाते हैं।
तो कहाँ कहाँ से आप बोल सकते हो एवोल्यूशन ऑफ राइट है, ancient Greek and Roman political systems in Europe जो चल रहे थे, ठीक है, हमें डिटेल में नहीं पढ़नी। कन्फ्यूशियन सिस्टम चाइना का, Islamic political system Muslim world का, हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट है जो पंचायत सिस्टम इन इंडिया, ठीक है, ये भी एक पार्ट था ओरिजिन ऑफ ये जो, अ, एवोल्यूशन ऑफ ह्यूमन राइट्स थे। ये हमने पढ़ा LECTURE 15 में। अब आते हैं LECTURE 16 की तरफ, इंपॉर्टेंट इवेंट्स जिन्हें कंट्रीब्यूट किया towards the development of human rights, ठीक है। अब ये था एवोल्यूशन डोमेस्टिक लेवल पे। अब क्या क्या इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुए जिन्हें कंट्रीब्यूट किया towards the development. Earliest charters कौन से थे ह्यूमन राइट के? तीन ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशनल डॉक्यूमेंट्स में चीजें डिस्कस हुई थी। एक था Magna Carta 1215, petition of right and bill of right. Magna Carta में क्या कहा था? King is not above law, ठीक है, दैट मीन्स लॉ अगर कोई ह्यूमन राइट की बात करेगा, किंग उसको निगेट नहीं कर सकता है, किंग आपका लॉ से ऊपर नहीं है। पेटिशन ऑफ राइट्स था किसके रिलेटेड? आपके अगेंस्ट इलीगल टैक्सेशन, आप लोग, लोगों को इलीगल टैक्सेशन में नहीं डाल सकते हो, उनके कुछ राइट्स हैं, अगर वो कुछ अर्न कर रहे हैं वो सारा उनके जो अर्निंग है सारा हिस्सा आप टैक्स में नहीं खा सकते हो उनसे, ठीक है। बिल ऑफ राइट्स है, इसने क्या पुट की थी? Restrictions on the arbitrary rule of the king, कि किंग जो है अपनी मर्जी से एक्सप्लॉइट नहीं कर सकता है लोगों को, जो उसकी मन मर्जी आएगी वो करेगा, इस चीज़ पे फुल स्टॉप डाला था। तो ये तीन कॉन्स्टिट्यूशन जो है अगेन लेक्चर में डिटेल में डिस्कस किए हैं, ये अर्लीस्ट चार्टर्स थे आपके ह्यूमन राइट्स के। अब ये सारी बातें अभी हमें ह्यूमन राइट्स जो है एज, अ, अ, डॉक्यूमेंट या आप बोल सकते हो ऑफिशियली आपके सामने नहीं आया था, ये बस बैकग्राउंड में चीज़ें चल रही हैं। तो इनको क्या लगा कि ठीक है ये सारी बातें तो हो रही हैं, लेकिन कुछ रिटन, रिटन गारंटीज होनी चाहिए ह्यूमन फ्रीडम की, एंड उस written guarantee of human freedom जो है आपको कुछ अलग-अलग डॉक्यूमेंट्स के थ्रू, डिक्लेरेशंस के थ्रू मिली थी। वर्जीनिया डिक्लेरेशन ऑफ राइट नाइनटीन सेवन, 1776 इन्होंने प्रोटेक्ट किया था सब्जेक्ट, that mean जो लोग होते हैं फ्रॉम स्टेट इंटरफेरेंस, इसमें ये बात हुई थी। अमेरिकन डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस, इसमें आइडिया ऑफ ह्यूमन राइट्स की बात हुई थी, कहा था all men are created equal, ठीक है। तो ये सारी बातें क्या किस तरीके तरफ हमें ले जा रही हैं, ये आपको एक ह्यूमन फ्रीडम की रिटन गारंटी दे रही है, क्योंकि ये डिक्लेरेशन है, डिक्लेरेशन मतलब एक अग्रीमेंट या आप बोलो एक डॉक्यूमेंट जिसमें चीज़ें सारी जो है रिटन फॉर्मेट में लिखी गई होंगी। तो आहिस्ता आहिस्ता क्या हो रहा है, हर छोटी सीढ़ी, हर छोटा स्टेप हमें कहाँ ले जा रहा है, ह्यूमन राइट्स की तरफ, ठीक है। तो French declaration of right of man and citizen, इसने भी कहा था all man are born equal, और जो स्टेट है वो प्रिजर्व करेंगी natural rights of man etcetera. American bill of right 1791, अ, यहाँ पे शायद लिखना भूल गया, आप ऐड कर लो। ये बेसिकली क्या था, सीरीज ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुई थी कॉन्स्टिट्यू-, अमेरिका में, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स। तो इसमें बेसिकली क्या बात हुई थी कि आपकी जो इंडिविजुअलिटी है, उनकी फ्रीडम वगैरह, उसको ज़्यादा इम्पोर्ट-, इंपॉर्टेंस दी थी as compare to your state, ठीक है। तो ह्यूमन फ्रीडम की बातें होना यहाँ पे थोड़ा रिटन फॉर्मेट में सारी चीज़ें आपके सामने आने लगी। जो बोल्श-, बोल्शेविक रेवोल्यूशन हुआ था 1917 में, उसमें socio economic justice, that mean society में जस्टिस, इकोनॉमिक जस्टिस, तो मतलब इकोनॉमिकली आप, अ, क्या हर, अ, मतलब इकोनॉमिक इनइक्वालिटी सोसाइटी में नहीं होनी चाहिए इन शॉर्ट, ठीक है। तो सोशियो इकोनॉमिक जस्टिस वो कहाँ से कॉन्सेप्ट आया, बोल्शेविक रेवोल्यूशन से।
जितनी सारी डिक्लेरेशन थी वो इंपॉर्टेंट थी for the evolution of human rights, लेकिन ह्यूमन राइट जो था अभी भी यूनिवर्सल नहीं हुआ था, मतलब हमारे पास एक प्रॉपर फॉर्मेट, प्रॉपर फ्रेमवर्क नहीं था ह्यूमन राइट्स का। लेकिन हाँ, अभी तक हमने क्या क्या देखा, डोमेस्टिक लेवल पे इसके एवोल्यूशन का देखा, कैसे कैसे इवॉल्व हुआ, क्या क्या चीज़ें हुई। फिर important events, earliest charters human right के, जिनमें ह्यूमन राइट्स की बातें होना शुरू हुई, क्या क्या डिक्लेरेशन हुए इंपॉर्टेंट जिसमें रिटन गारंटी दी गई ह्यूमन फ्रीडम की, Virginia American declaration of independence, French declaration of rights of man and citizen, and आपका अमेरिकन बिल ऑफ राइट्स, ठीक है, बोल्शेविक रेवोल्यूशन 1917 का। सारा हम किस तरफ जा रहे हैं, अब slowly evolution of human rights जो हो रहा है उसको एक शेप मिल रही है, अभी तक यूनिवर्सल नहीं हो रहा है। फिर इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म में ह्यूमन राइट्स की बातें भी होने लगी, दैट मीन्स इंटरनेशनली जो है ये एक वर्ल्ड पॉलिटिक्स, एक ग्लोबल पॉलिटिक्स का हिस्सा बनना शुरू हो गया आपका ह्यूमन राइट्स। तो उसमें क्या क्या चीजें हुई, ह्यूमैनिटेरियन इंटरवेंशन लॉ, ठीक है। ह्यूमैनिटेरियन इंटरवेंशन लॉ ने क्या कहा, कहा कि अगर कोई कंट्री जो है अपने ही जो नेशनल्स हैं, मतलब उस कंट्री के लोग हैं, उनको माल ट्रीट करेगा, उनको मिसट्रीट करेगा, इल ट्रीट करेगा, तो बाकी countries lawful use of force से उसको रोक सकती हैं to stop the maltreatment of its own nation nationals, ठीक है। ये ह्यूमैनिटेरियन इंटरवेंशन ने कहा। तो हुई ह्यूमन राइट्स की प्रोटेक्शन की बात। इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ कुछ ट्रीटीज सामने आई, इसमें कुछ जो है राइट्स दिए गए वुंडेड आर्मीज को और मेडिकल पर्सनल को एंड हॉस्पिटल्स वगैरह को, and protection of civil population की भी बात हुई। अगर ये सारी चीज़ें याद नहीं रखोगे, इसमें ये याद रख लेना, इसमें फोर जेनेवा कन्वेंशंस में कुछ बातें सामने आई थी। इन लॉज को जो इन ट्रीटीज यहाँ पे लिखी हुई हैं उनको कोडिफाई किया था चार जेनेवा कन्वेंशंस में। वो क्या था, फर्स्ट जेनेवा कन्वेंशंस ने क्या कहा था, जो वुंडेड आर्मीज हैं, इसने किसकी बात की थी फर्स्ट जेनेवा कन्वेंशन ने, rights of wounded army armed forces on battlefield. That mean जो बैटल फील्ड पे जख्मी होते हैं उनके क्या राइट्स होंगे, ठीक है। सेकंड इज जो सी के पास जख्मी हुए होंगे उनके राइट्स क्या होंगे, ये हो गया आगे आपके फील्ड आर्म्ड फोर्सेज जो फील्ड पे जख्मी हुए, ये हो गया आर्म्ड फोर्सेज आपके जो सी पे जख्मी हो गए, and prisoners of war, that means war में जिन लोगों को अरेस्ट किया गया वो, ये थर्ड जेनेवा कन्वेंशन था। फोर्थ जेनेवा कन्वेंशन ने किसकी बात की, प्रोटेक्शन ऑफ सिविलियंस की। तो ये सारी चीज़ें कहाँ से आई हमारे पास, ये आई हमारे पास इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ जो है in the form of four Geneva convention आपके सामने आया, ठीक है। तो first international treaties concerning human rights जो है it was linked with the acceptance of religion and abolition of slavery, ठीक है। डिटेल वीडियो आपको उस लेक्चर 16 में इसका मिल जाएगा। तो हम यहाँ पे क्या देख रहे हैं, हम देख रहे हैं कि इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में अब ह्यूमन राइट्स की क्या क्या बातें होने लगी। तो पहला हो गया ह्यूमैनिटेरियन इंटरवेंशन, ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे इंटरवीन करेंगे अगर कोई कंट्री अपने नेशनल्स के खिलाफ ऐसा कुछ कर रही है, उनको इल ट्रीट वगैरह कर रही है, तो जैसे गद्दाफी गवर्नमेंट, उसको ओवर पावर किया गया, ओवर थ्रो किया गया लीबिया में, तो ये इसकी एग्जाम्पल है।
क्योंकि कहा जाता था अपने नेशनल्स जो है उनको वो क्या कर रहे हैं, एक्सप्लॉइट कर रहे हैं और इल ट्रीट कर रहे हैं, ठीक है। इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ, इसमें क्या हुआ था, चार जेनीवा कन्वेंशन हुई, उसमें राइट्स की बात की गई, किन किन की राइट्स की बात की गई वो हमने देखा। फिर हमने एक चीज़ इसमें देखी, जो फर्स्ट इंटरनेशनल ट्रीटीज है कंसर्निंग ह्यूमन राइट वो किससे रिलेटेड थी, आपकी एक्सेप्टेंस ऑफ रिलीजन से एंड एबॉलिशन ऑफ स्लेवरी से। फिर कुछ international labour standards by international labour organisation, उन्होंने बात की इंप्रूव करने के लिए working condition of the labours world wide, तो social justice and labour laws की बातें यहाँ पे हुई। तो जो आपका मजदूर तबका है उनके लिए भी बात हुई ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे, ठीक है। फिर प्रोटेक्शन ऑफ माइनॉरिटीज की बात हो गई under league of nations, fine. तो लीग ऑफ नेशन क्या है, ये ऑर्गेनाइजेशन बनी थी वर्ल्ड वॉर वन के बाद कि दोबारा से ऐसी कोई वॉर ना हो, उसको स्टॉप करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन बनी जिसने बात की डिसआर्ममेंट की कि आप हर कंट्री जो है जो इन चीज़ों में इन्वॉल्व थी उनको जो अपने ये वेपन्स वगैरह हैं वो डिस्ट्रॉय करने होंगे। तो ये एक बॉडी बनी थी लीग ऑफ नेशन। तो इस लीग ऑफ नेशंस में बात हुई थी प्रोटेक्शन ऑफ माइनॉरिटीज़ की, तो माइनॉरिटीज़ को प्रोटेक्ट करना इसकी बात भी हो गई, ठीक है। फिर एबॉलिशन ऑफ स्लेवरी, इसके कुछ यहाँ पे फैक्ट्स हैं। फर्स्ट इसको कंडेम किया गया था पेरिस पीस ट्रीटी में बिटवीन जो फ्रांस एंड ब्रिटेन हुई थी, एंड जो कन्वेंशन पहला हुआ था सप्रेस करने के लिए स्लेव ट्रेड को एंड स्लेवरी को, इसको अडॉप्ट किया गया था 1926 में, ठीक है। एक बार क्विकली देख लेते हैं फिर से ये। तो इंटरनेशनल ग्राउंड पे क्या हो रहा था, वर्ल्ड इंटरनेशनल ग्लोबल पॉलिटिक्स में ह्यूमन राइट की बात कैसे कैसे होने लगी, ह्यूमैनिटेरियन इंटरवेंशन से, ह्यूमैनिटेरियन लॉ से, चार जेनेवा कन्वेंशन में जो हुआ था। उसके बाद आपका इंटरनेशनल लेबर्स के लिए भी बात होगी, वो भी पार्ट ऑफ ह्यूमन राइट है। आपके प्रोटेक्शन ऑफ माइनॉरिटीज की भी बात होगी under legal nation, league of nations, तो ये भी आपके ह्यूमन राइट्स की बात है। उसके बाद स्लेवरी को एबॉलिश करना सबसे पहला जो है काम ह्यूमन राइट को रिलेटेड के रिलेटेड वो abolition of slavery and religion के रिलेटेड ही था। तो एबॉलिशन ऑफ स्लेवरी से कुछ फैक्ट्स यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे देख लो जो ह्यूमन राइट्स हैं वो डायरेक्ट डिसेंडेंट है of the theory of natural rights और राइट्स ऑफ मैन। ये मैंने आपको बोला नेचुरल राइट्स से डिराइव होते हैं क्योंकि ये आपको इसलिए मिलते हैं क्योंकि आप इंसान हो, इसलिए नहीं मिल रहे क्योंकि आप किसी एक कंट्री के पार्ट हो, ठीक है। तो जॉन लॉकी ने एक बुक लिखी थी the two treatise on government, जहाँ पे उन्होंने कहा था नेचुरल राइट्स कौन कौन से होते हैं, right to life, liberty and estate, ठीक है, मतलब आपकी लिबर्टी, आज़ादी, लाइफ एंड आपकी प्रॉपर्टी वगैरह। तो ये सारी चीज़ें। फिर देखो न्यूरेमबर्ग ट्रायल्स मैंने आपको कहा था ये किसके अगेंस्ट हुआ था, ऑफिशियल तो जो आपके जर्मन नाजी आर्मी के थे, जो उन्होंने वॉर क्राइम्स किए थे, काफ़ी ज़्यादा वॉर क्राइम्स किए थे वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे, तो उसके अगेंस्ट उन पे ट्रायल हुआ था। तो पोस्ट वर्ल्ड वॉर टू हुए थे न्यूरेमबर्ग ट्रायल्स। इसमें क्राइम हुआ था बहुत ही मास लेवल पे अगेंस्ट ह्यूमैनिटी। तो इसमें क्या बात सामने आई थी, अगर जो आपके इंटरनेशनल लॉज हैं जो प्रोटेक्ट करते हैं ह्यूमैनिटेरियन वैल्यूज़ को, अगर वो कॉन्फ्लिक्ट में होंगे आपकी कंट्री के लॉज से तो जो इंटरनेशनल लॉ है वही प्रिवेल करेगा। फॉर एग्जाम्पल इंटरनेशनली ह्यूमंस को प्रोटेक्ट करना है, लेकिन आप किसी ऐसे कंट्री का पार्ट हो जिसमें ह्यूमन राइट्स की बात नहीं होती है, तो उसमें कोई ऐसा लॉ बना होगा जो ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट नहीं करेगा एंड उस कंट्री में कोई ऐसा इंसिडेंस हो जाता है तो उस कंट्री के का जो प्राइम मिनिस्टर होगा या प्रेसिडेंट होगा वो ये नहीं कह सकता मेरी कंट्री नहीं देती है ह्यूमन राइट लॉ, नहीं, वो ये नहीं कह सकता, क्योंकि जो इंटरनेशनल लॉज हैं जो प्रोटेक्ट करते हैं बेसिक ह्यूमैनिटेरियन वैल्यूज को, अगर वो लॉज प्रोटेक्ट कर रहे हैं ह्यूमैनिटेरियन वैल्यूज को तो उनको जो है इंपॉर्टेंस दी जाएगी ओवर योर डोमेस्टिक लॉज जो आपकी कंट्री में बने हुए हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल किलिंग, अगर किलिंग जो है इंटरनेशनल लॉज के अकॉर्डिंग जो है फालतू की किलिंग वगैरह ह्यूमन राइट वायलेशन है, ठीक है, एंड आप किसी कंट्री में रहते हो एक्स वाई जी, वहाँ पे ये किलिंग जो है अननेसेसरी किलिंग मतलब without any provocation and all, वो अ, कहीं लॉ में नहीं आती है। तो उस कंट्री को अगर कल को इंटरनेशनली उसको शेम किया जाए या इंटरनेशनल फोरम्स पे उसको उसका ट्रायल हो, तो वो कंट्री जो है ये नहीं बोल सकती कि मेरे यहाँ पे किलिंग अलाउड है, क्योंकि इंटरनेशनल लॉज में ये अलाउड नहीं है on the base of humanitarian grounds, ठीक है। ये बस आपको एग्जाम्पल थी समझाने के लिए, तो ये हो गया। उसके बाद जो हैरोइंग एक्सपीरियंस हो गए, war experience second world war के बाद यूएन ने क्या किया, इसने सेट किया अपना human rights agenda through UDHR, और यूडीएचआर के फॉर्मेट में आपके सामने जो है ह्यूमन राइट्स एजेंडा जो है वो आया था, जो ह्यूमन राइट्स जो हम नेक्स्ट जो इसका रिवीजन वीडियो आएगा उसमें डिस्कस करेंगे, एंड नेक्स्ट वीडियो रिवीजन में इंशाल्लाह ये वाला जो आपका यूनिट है वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो एक बार क्विकली देख लेते हैं हमने क्या देखा इस वाले चैप्टर में। ह्यूमन राइट्स आपको इसलिए मिलते हैं because you are human, being human के लिए आपको ह्यूमन राइट्स मिलते हैं। ऑफिशियली अनाउंस इन यूडीएचआर, ठीक है, and adopted by United Nation General Assembly on 10 December 1948। ये डेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है तो ये याद रख लेना। नेक्स्ट हमने राइट्स देखे थे, राइट्स आपके लीगल एंड मॉरल, ठीक है, ये भी हो गया। फिर हमने डिस्कस किए तीन kinds of human right, first generation, second generation, third generation. First generation में आपके आते हैं civil and political, second generation में आगे economic, social and cultural, and third generation में आगे ग्रुप एंड सॉलिडारिटी राइट्स। तो यहाँ से आप अंदाजा लगा सकते हैं काफी कॉम्प्रहेंसिव थे, क्योंकि ऑलमोस्ट हर एस्पेक्ट ऑफ ह्यूमन सोसाइटी जो है इन राइट्स के थ्रू कवर किया गया था। फिर कुछ नेचर देखा हमने ह्यूमन राइट्स का, यूनिवर्सल है, डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, ट्रांसेंड्स नेशनल बाउंड्रीज, कोई हायरार्किकल ऑर्डर नहीं है, प्रायोरिटी वाइज डिसाइड नहीं हुए हैं कि फर्स्ट है तो ज़्यादा प्रायोरिटी का होगा, कॉम्प्रहेंसिव है, एब्सोल्यूट नहीं है, दैट मीन इनको रेस्ट्रिक्ट किया जा सकता है किसी स्पेशल सर्कमस्टेंस में। फिर एवोल्यूशन देखा हमने डोमेस्टिक लेवल पे, उसमें हमारे लिए इंपॉर्टेंट है देखना पंचायत सिस्टम इन इंडिया। फिर इंपॉर्टेंट इवेंट्स क्या हुए थे जिसने काम, जिसने एक्ट किया था या कंट्रीब्यूट किया था towards the development of human right, वो थे आपके earliest charter of human right जो बने थे three, three British constitutional documents पे, वो था Magna Carta, petition of rights and bill of rights. फिर इंपॉर्टेंट डिक्लेरेशन ऑफ राइट्स से पहले क्या हुआ था, एक रिटन गारंटी आपको मिली थी ऑफ ह्यूमन फ्रीडम किसी डिक्लेरेशन के फॉर्म में, वो थे वर्जीनिया अमेरिकन डिक्लेरेशन।
ठीक है, एंड आपका French declaration of rights of man and citizen and American bill of rights and Bolshevik revolution जो है उसने भी आपको कुछ चीज़ें बताई थी, जैसे कि सोशो इकोनॉमिक जस्टिस। तो इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे ये सारी चीज़ें सामने आने लगी, ऐसे चार्टर्स वगैरह ये रिटन अग्रीमेंट जो है डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज के होने लगे, जिसमें ह्यूमन फ्रीडम की थोड़ी बहुत बातें हुई। ठीक है, फिर अभी तक हमारे पास ह्यूमन राइट्स जो है एज यूनिवर्सल सामने नहीं आया था। फिर ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे अब ग्लोबल पॉलिटिक्स का हिस्सा कैसे ये बना, काफ़ी अलग जो है इंटरवेंशन हो गई ग्लोबल लेवल पे, जहाँ पे ह्यूमन राइट को प्रेजेंट किया गया। जैसे ह्यूमैनिटेरियन इंटरवेंशन, इसमें क्या बात हुई थी कि अगर आप अपने ही नेशनल्स के खिलाफ कुछ ऐसा काम करेंगे जो एक्सप्लॉयटेटिव होगा तो आपको लॉफुली रोका जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल लीबिया में ऐसा ऑलरेडी हुआ है। फिर इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ, इसके इससे क्या हुआ था, कोडिफाई हुए थे चार जेनीवा कन्वेंशन, जिसमें बात हुई थी right of wounded armies on battlefield, sea, prisoners of war and four Geneva convention में प्रोटेक्शन ऑफ सिविलियंस, जिसको हम बोलते हैं हाग्स कन्वेंशन में हुआ था। ठीक है, फिर हमने देखा पहली इंटरनेशनल ट्रीटीज किसके रिलेटेड थी आपकी, acceptance of religion and abolition of slavery. फिर आईएलओ इंटरनेशनल लेबर स्टैंडर्ड्स जो थे वो सेट किए गए थे आईएलओ के थ्रू, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, जहाँ पे कहा था इंप्रूव करो working condition of workers world wide and then protection of minorities under League of Nation. तो ये सारी चीज़ें जो है प्लेटफॉर्म इंटरनेशनल डिस्कस हो रहे थे, दैट मीन्स ह्यूमन फ्रीडम की बातें जो है ग्लोबल पॉलिटिक्स का या ग्लोबल प्लेटफॉर्म का हिस्सा बन रही थी। फिर देखा एबॉलिशन ऑफ स्लेवरी, ठीक है, उसके कुछ रिलेटेड फैक्ट्स जो आपको याद रखने हैं। फिर न्यूरमबर्ग ट्रायल्स जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद हुए थे अगेंस्ट द आर्म्ड ऑफिशियल्स, जो भी उन्होंने जो है क्राइम्स जो है वॉर क्राइम्स कमिट किए थे ड्यूरिंग द वॉर, वो आपके कौन से थे, जर्मन नाजीज, ठीक है। और इसमें क्या कहा था, अगर इंटरनेशनल लॉ जो है वो आएगा in conflict with your domestic law, वहाँ पे डोमेस्टिक लॉ की नहीं चलेगी बल्कि इंटरनेशनल लॉ की चलेगी। दैट मीन्स वहाँ पे जो सॉवरेनिटी है कंट्री की, जो हमने डिस्कस किया है डिटेल में लेक्चर में भी एंड कॉन्स्टिट्यूशन में भी, सॉवरेनिटी जो है कंट्री की वो वहाँ पे सप्रेस रहेगी और इंटरनेशनल लॉ की जो है वहाँ पे प्रेसिडेंस इंपॉर्टेंस ज़्यादा होगी as compare to your domestic law. फिर हैरोइंग वॉर एक्सपीरियंस जो भी हुए थे उसके बाद एक मतलब बैकग्राउंड में काफ़ी सारी चीज़ें हुई जो हमने देखी। अब लोगों के लिए ह्यूमन राइट एक नई चीज़ नहीं थी, ह्यूमन राइट्स की बातें हुई थी, रिटन फॉर्मेट भी थे, डिक्लेरेशंस भी थे, ठीक है, उसमें रिटन ये सारी चीज़ें हुई थी। इंटरनेशनल लॉ में, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में जो है ह्यूमन फ्रीडम की बातें होने लगी थी, वो ह्यूमैनिटेरियन इंटरवेंशन, वो law, ILO, protection of minorities, abolition of slavery, ये सारी चीज़ें हमारे सामने आई थी, उन पे जो है कन्वेंशन वगैरह साइन होना शुरू हो गए थे और वॉर का एक्सपीरियंस बहुत बुरा था। तो ये सारी चीज़ें बैकग्राउंड में हुई और फाइनली यूएन ने क्या किया, सेट किया अपना ह्यूमन राइट एजेंडा जो सामने आया through universal declaration of human rights से, जो हम नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो जब तक नया मैराथन की सीरीज आती है, नया इसका पार्ट आता है जो होपफुली आज, आज तो नहीं कल आ जाएगा, उसके साथ ही आपका यूनिट सेकंड जो है वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। फिर मैं इसकी टेस्ट सीरीज भी लाऊँगी एंड आपका वीडियो सोल्यूशन भी इसका कोशिश करूँगी कि मैं पहले फिफ्थ अप्रैल से पहले ही रिकॉर्ड करके रखूँ आपके लिए, फिर अप्रैल में जब मैं रिकॉर्डिंग नहीं कर पाऊँगी तो मैं आपके लिए अपलोड कर दूँगी। तो till the time I upload new video, do remember me in your prayers. Bye bye, take care, have a great day.